हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम गौरव है। दोस्तों यूपीएसआई लवर यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज का वीडियो आपके सारे डाउट एकदम क्लियर कर देगा। दोस्तों, यह वीडियो normlization पर आधारित होगा। इसमें जितना normlization बताया गया है वह एकदम सटीक बताया गया है। दोस्तों, इन आंकड़ों में उन कैंडिडेट्स का आंकड़ा नहीं लिया गया है जो ओएमआर देने में असमर्थ थे। कोई बोल रहा था कि भाई हमारी ओएमआर में कुछ छपा नहीं, तो कोई बोल रहा था कि भाई हमारी ओएमआर खो गई है। दोस्तों, यह normlization नलीफाइड को एफएम मानकर बताया गया है। इस चीज़ को दिमाग में रखना, कहीं बार बार कॉल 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 करके और कमेंट में पूछें कि भाई नलीफाइड माना या एफएम, तो आपको याद रखना है कि यह normlization नलीफाइड को एफएम मानकर बताया गया है। दोस्तों, यह सर्वे 3000 प्लस कैंडिडेट्स पर किया गया है। हज़ार से ज़्यादा कमेंट्स आए थे और 300 से 400 कॉल्स आए थी और काफ़ी लोगों से टेलीग्राम, फेसबुक पर बात करने के पश्चात यह normlization बनाया गया है। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी चैनल को सब्सक्राइब सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक करें। दोस्तों, वीडियो लास्ट तक देखनी है, आपको सारा कुछ एकदम समझ में आ जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स। दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं 19 फर्स्ट की कि इस शिफ्ट को कितना normlization मिला है। दोस्तों, इस शिफ्ट में मेरी काफ़ी लड़कों से बात हुई और मुझे जनरल एक सौ छिहत्तर विद एफएम और ओबीसी विद एफएम एक सौ छियासठ पॉइंट पचास पर काफ़ी कैंडिडेट्स मिले। तो मैं इस निष्कर्ष पर पहुंचा हूं कि 19 की फर्स्ट शिफ्ट में 13 नंबर का न्यूनतम normlization मिला है। दोस्तों, कम से कम 13 का तो सभी को मिला है, इससे ज़्यादा मिल सकता है, कम नहीं, क्योंकि दोस्तों normlization हमेशा मिनिमम बताया जा सकता है, अधिकतम normlization कोई भी नहीं बता सकता, क्योंकि कोई भी बेस तक नहीं पहुंच सकता है। ये तो बस भर्ती बोर्ड वाले को और जो कंपनी होती है उसी को पता है कि न्यूनतम बेस वाला कितना है। ठीक है दोस्तों, 19 फर्स्ट एकदम क्लियर। दोस्तों, अब बात करते हैं 19 की सेकंड की, इसकी शिफ्ट में कितने का normlization मिला है। दोस्तों, काफ़ी एनालिसिस करने के बाद मुझे काफ़ी कैंडिडेट्स ऐसे मिले हैं जिनके मार्क्स जनरल में एक सौ अठहत्तर विद एफ एम, ओबीसी एक सौ छियासठ पॉइंट पचास और ओबीसी एक सौ सड़सठ विद एफ एम है। तो बहुत कैंडिडेट से बात करने के पश्चात मैं इस निर्णय पर पहुंचा हूं कि इस शिफ्ट को न्यूनतम 12 मार्क्स का normlization मिला है और अधिकतम कितना भी हो सकता है। 19 सेकंड के प्रत्येक कैंडिडेट्स को 12 मार्क्स का normlization अवश्य मिलेगा। ठीक है फ्रेंड्स, 19 सेकंड का क्लियर।
दोस्तों, अब बात करते हैं सबसे विवादित शिफ्ट 20 फ़र्स्ट की, क्योंकि इस शिफ्ट के लड़कों को सबसे ज़्यादा गुमराह किया जा रहा है और 20 फ़र्स्ट वालों का सबसे बड़ा दुश्मन यूपीएसआई लवर यूट्यूब चैनल है। इस बात को अब ध्यान रखना। दोस्तों, आप यकीन करना, तीन हज़ार कैंडिडेट्स में से कोई भी ऐसा कैंडिडेट्स मुझे नहीं मिला जिसके कट ऑफ़ से ज़ीरो पॉइंट पचास मार्क्स भी कम हो, क्योंकि ऐसा कोई कैंडिडेट्स है ही नहीं तो मिलेगा कहाँ से? ठीक है फ्रेंड्स। दोस्तों, आपको बता दूँ, जब भी किसी एग्ज़ाम में normlization होता है तो उस एग्ज़ाम की एक शिफ्ट को बेस माना जाता है, जिसके आधार पर शेष शिफ्टों में normlization किया जाता है। जैसे इकतालीस पाँच सौ बीस भर्ती में पच्चीस अक्टूबर बीस शिफ्ट थी, उनचास पाँच सौ अड़सठ भर्ती में बीस फ़र्स्ट बीस शिफ्ट थी। उसी प्रकार जेल वार्डर भर्ती में 20 फ़र्स्ट बेस शिफ्ट हो गई। इस बात को लिख लेना, तब रिज़ल्ट आएगा, तब मेरी इस बात को आप याद रख लेना कि यह बात मैंने जिस दिन मैंने अपनी तीसरी वीडियो बनाई थी चैनल की, उसी में यह बात मैंने बता दी थी। उसके बावजूद मेरे को बहुत गालियाँ पड़ी थी, लेकिन फिर भी बताई थी मैंने कि जो सत्य है भाई वो तो इस चैनल पर मिलेगा, चाहे मेरे मेरे को उससे कितना भी लॉस हो। ठीक है फ्रेंड्स, इतने तो आप भी समझदार हो कि यदि सभी शिफ्ट को normlization दे दिया जाए तो बेस तो कुछ रहेगा ही नहीं भाई, बेस तो बिल्कुल रहेगा ही नहीं, तो normlization कैसे हो जाएगा। ठीक है दोस्तों। दोस्तों आपको एक कैंडिडेट्स की बात बताता हूँ, वह 20 की फर्स्ट से था। किसी ने उसे बताया कि एक लड़का है 20 फर्स्ट में, उसका एक सौ छिहत्तर विद एफ एम पर ओबीसी से हुआ है। तो वह लड़का 100 किलोमीटर बाइक से चलकर ओएमआर चेक करने उसके घर गया और उसकी ओएमआर मिलाई तो उसके एक सौ उन्यासी पॉइंट पचास मार्क्स थे। उसकी बाकायदा मेरे से बात हुई थी, वो कह रहा था भाई साहब आपने जो बताया वो एकदम सत्य था, मैं भी आपकी जो बात है बिल्कुल नहीं मानता था, लेकिन उसके बावजूद मैंने कई ओएमआर ऐसी चेक करी कि किसी के एक सौ सतहत्तर हैं विद एफ एम लगा के, जब कह रहा कि भाई मैंने खुद ने चेक करी तो उसके एक सौ उन्यासी पॉइंट पचास थे, क्योंकि इसमें जो 99 क्वेश्चन था उसका ऑप्शन ए था, उसको काउंट ही नहीं किया था। तो दोस्तों बिल्कुल सत्य यही है भाई साहब, आप इसे एक्सेप्ट करो या ना करो, लेकिन जो सत्य है वो सत्य ही रहेगा, आपके मानने या मानने से इस पर कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है। ठीक है दोस्तों। दोस्तों कोई भी कितना भी बोले कि normlization हुआ है, आपको अपना टाइम वेस्ट नहीं करना है, क्योंकि दोस्तों पहले दिन से मैं कहता आ रहा हूं कि यह बेस शिफ्ट है, इसमें मार्क्स ना ही कम हुए हैं और ना ही बड़े हैं, जिसके जितने रॉ मार्क्स हैं उतने ही उसके नॉर्मलाइज्ड मार्क्स होंगे। इस बात को आपको ध्यान में रखना है। मेरी कोई पर्सनली दुश्मनी नहीं है बीस फर्स्ट वालों से, लेकिन जो आंकड़े कह रहे हैं भाई वो तो मैं बताऊंगा ही ना।
इस बात को समझो, थोड़ा सीरियस लो यार, क्योंकि अब तो काफ़ी लड़कों ने खूब सर्वे कर रहे हैं बीस फ़र्स्ट वाले, लेकिन उनको कोई मिल ही नहीं रहा। आप खूब करते रहो, अपना टाइम वेस्ट करते हो, लेकिन ऐसा कुछ नहीं होगा भाई साहब, मैं दिन रात लगा हुआ हूँ। आप समय देख सकते हो ऊपर, स्क्रीन रिकॉर्ड बारह बज के सात मिनट हो रही है और मैं ये रिकॉर्ड कर रहा हूँ। तो इस चीज़ को यार पूरी दिन रात मैंने एक कर रखी है तुम्हारे भाई ने यार, अगर मेरे एक के मेहनत करने से तुम्हारा काम चल जाए तो भाई मैं मेहनत करने के लिए तैयार हूँ। ठीक है दोस्तों? दोस्तों अब बात करते हैं बीस की सेकंड शिफ्ट की। सबसे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, वीडियो को अभी जाके लाइक करो और चैनल को सब्सक्राइब करो, तब जाके आगे वीडियो देखना। ठीक है फ्रेंड्स, अभी करो, मेरे सामने करो, मैं देख रहा हूँ तुमको। लाइक और सब्सक्राइब अभी करना है। ठीक है फ्रेंड्स, कर दिया, thank you. दोस्तों मेरे को 10 ऐसे कैंडिडेट्स कॉल्स पर अब तक मिल चुके हैं जिनमें विद एफ, जिनके विद एफ एम मार्क्स एक सौ चौंसठ हैं, लेकिन भाइयों मुझे इन भाइयों की ओ एम आर नहीं मिल सकी, इसलिए मैं इनको आंकड़ों में नहीं गिन रहा। मुझे 90% भरोसा है कि एक सौ चौंसठ विद एफ एम ओ बी सी का 20 की सेकंड शिफ्ट में ओबीसी से उनका सिलेक्शन हुआ है, लेकिन ओएमआर साक्ष्य ना मिल पाने के कारण मैं इनको सर्वे में ऐड नहीं कर पा रहा, क्योंकि दोस्तों इस सर्वे में उनको ही स्थान मिलेगा जिनके साक्ष्य हमको प्राप्त हुए। ठीक है फ्रेंड्स, दोस्तों तीन कैंडिडेट्स मुझे ऐसे जनरल से मिले थे जिनके एक सौ बहत्तर पॉइंट पचास विद एफ एम, एक सौ तिहत्तर विद एफ एम और एक सौ बहत्तर मार्क्स विद एफ एम थे। दोस्तों इन भाइयों की भी मैं मैं की भी ओ एम आर लेने में मैं असमर्थ था। मेरी पर्सनली बात एक सौ बहत्तर पॉइंट पचास विद एफ एम जनरल वाले कैंडिडेट से हुई, जिसका सिलेक्शन 20 की सेकंड शिफ्ट से हुआ था। वह बोल रहा था कि भाई मेरे एक सौ बहत्तर पॉइंट पचास हैं विद एफ एम पर, विद एफ एक सौ बहत्तर पॉइंट पचास पर जनरल से विद एफ एम हुआ है। तो मैंने कहा भाई ओ एम आर दे सकते हो? तो वह बोला भाई ओ एम आर तो नहीं है मेरी। मैंने बोला तो भाई कैसे ट्रस्ट करूं? तो बोला भाई मेरी एक लड़की है, उसकी कसम खा के कह रहा हूँ कि मेरा एक सौ बहत्तर पॉइंट पचास मार्क्स पर बीस की सेकंड शिफ्ट में जनरल से हुआ है। तो दोस्तों मैंने कहा कि भाई कसम खाने को मैंने तो नहीं बोला, मैं तो ओ एम आर का प्रूफ मांग रहा था। तब कह रहा था भाई जो मैंने आपको बताया है उस चीज़ पे आप बिल्कुल विश्वास कर लेना, रिजल्ट आए तब देख लेना, मैं अपनी बात पर एकदम सत्य हूँ। तो भाइयों मेरे को भी इन भाई पर मतलब विश्वास हो गया। लेकिन दोस्तों आपको पता है विश्वास सर्वे में कुछ एक परसेंट भी कार्य नहीं करता। यदि आप सर्वे करते हो तो आपको साक्ष्य की ज़रूरत है, इसलिए भी मैंने इन भाई को ऐड नहीं किया है। ठीक है फ्रेंड्स, तो दोस्तों, काफ़ी कैंडिडेट से बात करने के पश्चात मैं इस निष्कर्ष पर पहुँचा हूँ कि 20 की सेकंड में कम से कम 14 मार्क्स का normlization हुआ है और अधिकतम कितना भी हो सकता है। दोस्तों 14 मार्क्स तो हर किसी कैंड हर प्रत्येक कैंडिडेट्स को मिलेंगे जिनका एग्ज़ाम 20 की सेकंड में था। ठीक है फ्रेंड्स, और अब बात करते हैं हमारे भाई गौरव डागर, हमारे जाट भाई हैं, उनके मार्क्स हैं विद एफ एम एक सौ छिहत्तर ओबीसी से, और वो हमारे भाई, मैं मैं उनसे बात नहीं कर रहा, मतलब कि मेरे पास तो कॉल आई नहीं है, लेकिन मैं उनकी एक्टिविटी देख रहा हूँ, वो भाई बहुत परेशान है। भाई ये समझते हैं कि मैं कमेंट का रिप्लाई नहीं कर रहा तो मैं पढ़ा नहीं। दोस्त मुझे आपके सारे कमेंट जो मैं आपके पढ़ता हूँ, सभी लोगों के पढ़ता हूँ, और आ ये लोग एक मतलब जो हमारे गौरव भाई है एक सौ छिहत्तर विद एफ एम बहुत परेशान है कि होगा या नहीं होगा, और ये सुसाइड वगैरह की बात करते हैं। तो P S I lover YouTube channel Gaurav भाई के सिलेक्शन की 100% गारंटी लेता है। यदि हमारे गौरव भाई का सिलेक्शन नहीं हुआ तो उसी दिन मैं इस चैनल को बंद कर देता हूं। मैं लाइव आकर इस बात की घोषणा भी कर दूंगा। इस बात को आप स्क्रीन रिकॉर्डर जिसमें आप सेव करना चाहो उसमें कर सकते हो। तो भाइयों, गौरव भाई अपने जो माइंड में जो नेगेटिव चीज़ है उनको मत लाओ, आप एकदम सिक्योर हो, श्योर हो। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए दोस्तों एक साथ जो सभी शिफ्टों का normlization देखते हैं, एक साथ देखते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, देखिए दोस्त 19 फर्स्ट को 13, 19 सेकंड को 12, 20 फर्स्ट 20 शिफ्ट है, 20 सेकंड को 14। दोस्तों आपको इसका स्क्रीनशॉट लेके प्रत्येक जगह वहाँ शेयर करना जहाँ आप लिंक को शेयर नहीं, नहीं कर सकते। जैसे फेसबुक पर आप डाल सकते हो, टेलीग्राम में डाल सकते हो, तो आपको ये शेयरिंग करनी है। और ये normlization आपको सभी शिफ्ट का मिला है, पूरा एकदम एकदम क्लियर है, मतलब आप एक परसेंट भी इस चीज़ में डाउट मत करना। और दोस्तों जितना normlization मैंने बताया है ये मिनिमम बताया है, इससे ज़्यादा ही आपको 101% normlization मिला है। ठीक है दोस्तों, दोस्तों तीन इस तीनों शिफ्टों को लगभग बराबर सा ही normlization मिला है, बल्कि थोड़े 20 सेकंड को चांस है कि एक दो नंबर ये ऊपर जाए, बाकी तीनों शिफ्टों को एकदम बराबर सा ही normlization हुआ है। दोस्तों सर्वे से एक बात पता, पता चली है कि जेल वार्डर भर्ती में 90% रिटन एग्जाम में सिलेक्शन normlization से हुआ है और फाइनल सिलेक्शन भी normlization से ही होगा, इस बात को याद रख लेना। ठीक है फ्रेंड्स, दोस्तों सर्वे से ही बनाए गए दूसरी वीडियो आपको तब मिलेगी तब इस वीडियो पर 2000 व्यूज, 500 लाइक्स और 50 सब्सक्राइब मिलेंगे, तब जाके आपको दूसरी वीडियो तुरंत मिल जाएगी जो इस सर्वे में से ही बनाई गई है। क्योंकि दोस्तों मैं आपके लिए दिन रात लगा हुआ हूँ, क्या इतना मोटिवेशन मेरे लिए बनता है ना। देखिए आप टाइम समय देखिए, आप रिकॉर्डिंग में बारह बज के तेरह मिनट हो रही हैं। तो फ्रेंड्स इससे आप भी थोड़ा सोचा करो जिससे कि अगला इंसान मोटिवेट रह सके और दिन रात मेहनत कर सके। दोस्तों यदि आपको कोई समस्या हो तो आप मेरे कॉन्टैक्ट नंबर पचानवे अट्ठाईस अट्ठानवे पचहत्तर नवासी पर कॉल कर सकते हो। उत्तर प्रदेश पुलिस आपकी सेवा में सदैव तत्पर। जय हिंद।